क्यों भोजपुरी इंडस्ट्री में दिनेश लाल यादव निरहुआ जैसा कोई नहीं है? क्यों भोजपुरी इंडस्ट्री में उन्हें कोहिनूर कहा जाता है? तो चलिए आज हम आपको एक ऐसी खबर देते हैं जिसे सुनने के बाद अगर आप दिनेश लाल यादव निरहुआ के फ़ैन हैं तो भी, नहीं हैं तो भी उन पर आपको गर्व महसूस होगा। साथ ही साथ अगर आप भोजपुरी के फ़ैन हैं तो आपको इस बात पर फ़ख्र होगा कि भोजपुरी में एक कोहिनूर हीरा दिनेश लाल यादव निरहुआ के रूप में भी है। तो आइए हम बताते हैं कि क्या है पूरा माजरा जो हम आपको ये खबर सुनाने जा रहे हैं। आपको तो याद ही होगा कि भोजपुरी इंडस्ट्री में श्याम देहाती के निधन के बाद कई आवाज़ें उठी उनके परिवार की मदद के लिए। श्याम देहाती की पत्नी और उनके बच्चे, साथ ही उनके बूढ़े माँ बाप के लिए भी कई आवाज़ें उठी। इसमें अरविंद अकेला कल्लू, खेसारी लाल यादव और पवन सिंह जैसे कई बड़े नाम थे और कईयों ने तो यहाँ तक की पेशकश की कि श्याम देहाती के दोनों बच्चों के पढ़ाई का पूरा खर्चा वो ज़िंदगी भर उठाएंगे। लेकिन इसमें से किसी ने भी श्याम देहाती के परिवार की कोई मदद नहीं की। यह हाल ही में श्याम देहाती की पत्नी का इंटरव्यू आया, तब लोगों को सच्चाई पता चली और श्याम देहाती की पत्नी ने ही खुलासा किया कि दिनेश लाल यादव निरहुआ अभी तक उनके बच्चों की पूरी देखरेख का खर्चा उठा रहे हैं। साथ ही समय समय पर वो फ़ोन करते हैं और श्याम देहाती की पत्नी से हमेशा पूछते रहते हैं, अगर कोई कमी है, किसी चीज़ की ज़रूरत है तो मुझे ज़रूर कॉल करो। श्याम देहाती के दोनों बच्चों की अभी तक की इस साल की पूरी फीस दिनेश लाल यादव निरहुआ ने स्कूल में पेड कर दी है। आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि दिनेश लाल यादव निरहुआ ने न इस बात की न इस खबर की हो हल्ला किया, मदद की और मदद करने वाला कह रहा है, और दिनेश लाल यादव निरहुआ ने तो ऐसा कुछ कहा नहीं। और आप हमारे बाकी के स्टार्स को देख लीजिए, वो आए दिन अगर कुछ किसी की थोड़ी सी मदद कर देते हैं तो इस तरह हो हल्ला मचाते हैं मानो देश की आधी गरीबी दूर कर दी है। अब ऐसे में दिनेश लाल यादव निरहुआ को भोजपुरी इंडस्ट्री का कोहिनूर हीरा ना कहा जाए तो क्या कहा जाए, आप ही बता दीजिए। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।